हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके प्यार से YouTube channel GK underline study में। तो फाइनली आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को 12th Bihar board exam 2016 के हिंदी के क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन देने वाले हैं। तो चलिए बिना समय को गवाए सभी प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो के लिए एक लाइक कर लीजिए। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो तीन नंबर से आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन शुरू होता है। तो तीन नंबर का फर्स्ट क्वेश्चन में है कि सही जोड़े का मिलन करे। इधर जो है पाठ का नाम है और इधर लेखक का नाम है, आपको इसको मिलन करना है। तो पहला है बातचीत। तो बातचीत पाठ के लेखक कौन हैं? तो बालकृष्ण भट्ट जी हैं। और यह बातचीत चैप्टर जो है यह एक ललित निबंध है। उसके बाद है ओ सदानीरा। तो ओ सदानीरा जो है वह जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा लिखा गया है। और उसके बाद है जूठन। जूठन जो है वह ओम प्रकाश वाल्मीकि के द्वारा ही लिखा गया है। इसमें आप सीधा सीधा इसमें मिलन कर सकते हैं क्योंकि सीधा सीधा ही इसका आंसर है। उसके बाद संपूर्ण क्रांति तो जयप्रकाश नारायण ने। यह भी प्रश्न रहता है कि संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? तो जयप्रकाश नारायण जी ने। उसके बाद है तुमुल कोलाहल कलह में, तो इसका हो जाएगा राइट आंसर जयशंकर प्रसाद जी। और जयशंकर प्रसाद जी को छायावाद का प्रवर्तक भी कहा जाता है। यह भी प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रश्नों के बहुवैकल्पिक उत्तरों में से सही उत्तर चुने। फर्स्ट क्वेश्चन है कि इसमें कि गांव का घर क्या है? तो गांव का घर एक कविता है और जिसके कवि ज्ञानेंद्र पति जी हैं। इसका राइट आंसर क हो जाएगा। उसके बाद है गालिब। तो यहाँ पर जो गालिब प्रश्न है यह आपके ट्वेल्थ का कोई भी चैप्टर नहीं है, यह जो है ना आपके अलेवेंथ क्लास के हिंदी का चैप्टर है और यह एक कविता है जिसके कवि त्रिलोचन जी हैं। इसका राइट आंसर क हो जाएगा क्योंकि 2016 में जो है ना अलेवेंथ के हिंदी से भी प्रश्न रहता था, अब भले ही नहीं रहता है लेकिन पहले पूछा जाता था। उसके बाद है प्यारे नन्हे बेटे को, ये तो ट्वेल्थ क्लास का ही है तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विनोद कुमार शुक्ल जी हो जाएंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है सफ़ेद कबूतर। तो सफ़ेद कबूतर कबूतर जो है यह भी अलेवेंथ क्लास का ही पाठ है जो कि प्रतिपूर्ति, जिस तरह से ट्वेल्थ क्लास के प्रतिपूर्ति में तीन अध्याय है, एक क्लर्क की मौत, एक रस्सी का टुकड़ा और तीसरा पेशगी। तो उसी प्रकार से अलेवेंथ में भी प्रतिपूर्ति के अंतर्गत तीन चैप्टर दिए गए थे, जिसमें से एक है सफ़ेद कबूतर और इस पाठ के लेखक जो है वह न्यूएन कोंग थॉन थे। इसका राइट आंसर ख हो जाएगा। उसके बाद है छप है। तो छप क्या है? तो छप जो है यह नाभादास के द्वारा लिखा गया एक कविता है जिसमें उन्होंने सूरदास और कबीरदास के गुणों के बारे में बखान किया था। पहले पंक्ति में उन्होंने कबीरदास के बारे में वर्णन किया और दूसरे पंक्ति में सूरदास कवि के बारे में उन्होंने वर्णन किया था। उसके बाद तीसरा प्रश्न है कि रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। अब जो है रिक्त स्थान का क्वेश्चन तो रहता ही नहीं है, लेकिन ऑब्जेक्टिव रूप में रह सकता है।
है रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। पहला प्रश्न है इसमें कि आत्महत्या करना बड़ा पाप है, दुख में डैश धारण करके गंभीरता पूर्वक सोचना चाहिए, तो धैर्य धारण करके गंभीरता पूर्वक सोचना चाहिए। फिर है एक कलाकार के लिए निहायत जरूरी है कि उसमें जो है आग हो, तो इसका राइट आंसर आग होगा। उसके बाद भगत सिंह के अनुसार डैश भी देश की सेवा की जा सकती है, तो कष्ट सहकर भी देश की सेवा की जा सकती है। उसके बाद डैश हमारे व्यक्तित्व के विकास में बाधक है, तो वह क्रोध जो है हमारे व्यक्तित्व के विकास में बाधक है। फिर है हर आदमी उस संसार को डैश जिसमें वह जीता है और भोगता है, तो वह आदमी उस संसार को रचता जिसमें वह जीता है और भोगता है, तो रचता इस डैश के अंतर्गत भराएगा। उसके बाद देखिए इसमें है कि निम्नलिखित विषयों में से किसी एक पर निबंध लिखना है, जैसे चुनाव प्रक्रिया, मोबाइल, आतंकवाद, प्रदूषण हो गया। उसके बाद संप्रसंग व्याख्या करिए, ये सभी लॉन्ग क्वेश्चन है। इस पर स्पेशल वीडियो हम एक बनाए हुए हैं कि आप किसी भी पंक्ति का व्याख्या कैसे करते हैं, आप जाकर देख सकते हैं। उसके बाद ये सभी व्याख्या वाला प्रश्न है, ये सभी रहता ही है, आप पैटर्न देख लीजिए, ये सभी अभी भी पैटर्न लागू हुआ है। उसके बाद देखिए आप जो है ना यहाँ पर संधि विच्छेद और प्रश्न रहते हैं विपरीतार्थक शब्द वाला, जो अभी भी ऑब्जेक्टिव रूप में पूछे जाते हैं, ये सभी का सॉल्यूशन हम आपको यहाँ पर दे देते हैं, ताकि इस तरह का प्रश्न अगर ऑब्जेक्टिव में रहे तो आप उसे छोड़कर नहीं आइएगा। छः का कम है कि किन्हीं पांच शब्दों के विपरीतार्थक शब्द लिखे, जैसे आदर, आदर का विपरीतार्थक शब्द होता है अनादर। उसके बाद आर्य का हो जाएगा अनार्य। उसके बाद आर्द्र का, आर्द्र मतलब होता है नमी, तो नमी का होता है शुष्क, सूखा। उसके बाद है अमृत, अमृत का विष, ये तो आसान ही है। आय का हो जाएगा व्यय, और आधार का निराधार। उसके बाद है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये इंग्लिश में भी पूछा जाता है, हिंदी में भी पूछा, पूछा जाता है। एंटोनिम, साइनोनिम, ये सभी जो है ना, ये आप ध्यान करके ही, आप इसे पढ़ कर ही जाइएगा, क्योंकि इस तरह का इस पर प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पेपर में जरूर रहेगा। जैसे यश वाला के लिए एक शब्द क्या होगा, तो यशस्वी होगा। उसके बाद है लोक का तो लौकिक, ग्राम का ग्रामीण, पुत्र का पुत्र पौत्र, याचना करने वाला, तो याचना करने वाला के लिए जो एक शब्द होता है वह होता है याचक। और उसके बाद है खेलने वाला, तो खेलने वाला क्या हो जाएगा, खिलाड़ी। उसके बाद है किन्हीं पांच शब्दों के या पांच के संधि विच्छेद करना है गौ में, जैसे दुर्ग, तो दुर्ग का संधि विच्छेद होगा दुह जोड़ गौ, दुह जोड़ गौ हो जाएगा दुर्ग का संधि विच्छेद। उसके बाद है पयोद, तो पयोद का संधि विच्छेद होता है पह जोड़ द, पयोद, दोनों एक ही समान था। उसके बाद तृष्णा, तो तृष्णा का जो संधि विच्छेद है वह हो जाएगा आपका ऋष जोड़ न, तृष्णा। उसके बाद एस्ट, एस्ट का होता है यथा जोड़ इष्ट, एस्ट। फिर है निश्चल, तो निश्चल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, निहजोर छल निश्चल, निश्चय निहजोर से, निहजोर चय निश्चय, ये निश्चय निश्चल ये पूछा जाता है। और नाभिक भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, नौ जोड़ एक नाभिक, भावुक, पौवक, पावक, ये सभी पूछा जाता है। ये सभी व्यंजन संधि का उदाहरण था नाविकर। उसके बाद है किन्हीं पांच के विशेषण बनाए, से अंकुर का हो जाएगा अंकुरित, कुटुंब का हो जाएगा कुटुंबी, देसी का देशज, नियम का नियमित, कृपा का कृपालु, चरित्र का चारित्रिक उस हो गया। उसके बाद देखिए अंगों में समास क्या है, इनके भेदों को स्पष्ट करें। तो समास पता है आपको कि दो या दो से अधिक शब्दों के मेल से जो नया शब्द बनता है उसी शब्द बनने की प्रक्रिया को समास कहते हैं। या इस तरह से बोल सकते हैं, जब दो या दो से अधिक शब्द, जब दो या दो से अधिक शब्द, यहाँ पर दो या दो से अधिक शब्द रहेगा, वह अपने बीच के विभक्ति चिन्ह का लोप करके जिस नए शब्द का निर्माण करेगा उसी को हम समास कहते हैं। और समास के छह भेद होते हैं, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास, ये सभी जो है ना समास के प्रकार हैं। तो तत्पुरुष समास किसे कहते हैं, तो वैसा समास होना चाहिए जिसका दूसरा पद प्रधान हो और पहला पद जो उसका गौण हो, उसी को तत्पुरुष समास कहा जाता है। जैसे राजमंत्री, राजकुमार, राजमिस्त्री, देश निकाला, देश से निकाला। तो जो तत्पुरुष समास होते हैं उसमें क्या होता है कि कर्ता को छोड़कर, कारक में सिर्फ कर्ता को छोड़कर बाकी सभी का तत्पुरुष समास होता है। कर्म तत्पुरुष, जैसे कर्ता ने, ने को हटा, कर्ता ने कर्म को करण से, ये सभी का होगा। जैसे चिड़ी मार, चिड़िया को मारने वाला, को आ गया तो इसमें जो है ना तत्पुरुष समास ही होगा। उसके बाद है कर्मधारय समास। तो इस तरह से आप इसमें भी बोल सकते हैं कि जिस शब्द में विशेष विशेषण की चर्चा किया जाएगा या उपमा उपमेय का मेल होगा उसे कर्मधारय समास कहते हैं। जैसे चंद्रमुख, तो चंद्र, चंद्रमा के समान मुख, तो चंद्रमुख हो गया। उसके बाद पीत है जो अंबर, मतलब पीताम्बर, तो इसमें विशेष अर्थ व्यक्त हो रहा है। जैसे पीताम्बर किसे कहा जाता है, विष्णु जी कहा जाता है, पीला वस्त्र धारण करने वाले को। तो उस तरह से उसमें विशेषण और विशेष्य या उपमा और उपमेय का मेल होता है। देखिए उपमा और उपमेय, इसमें थोड़ा सा बता देते हैं, जिससे तुलना किया जाएगा वह उपमा होगा और जिससे, जिससे किया जाता है वह उपमेय होता है। मतलब उपमा दे रहे हैं कि वह चांद से जैसा उसका मुख है। उसके बाद है द्विगु समास। तो जो द्विगु समास होता है वह वैसा समास होता है जिसका पहला जो पद है वह संख्यावाचक होगा। जैसे दो तीन चार इस तरह के बोध होंगे। जैसे पंचमुख, पांच मुखों का समूह, पंचवटी, पांच वटों का समूह, मतलब वृक्षों का समूह, त्रिलोक, तीन लोकों का समूह। इसमें संख्यावाचक वाला शब्द हो गया तो ये हो जाएंगे द्विगु समास। उसके बाद द्वंद्व समास वो समास होते हैं जिसके सभी पद प्रधान होते हैं और वह एक दूसरे के योजक होंगे या विपरीत होंगे, लेकिन हमेशा यह नहीं होता है। जैसे हो गया गौरी शंकर, योजक हैं एक दूसरे के, दाल भात, सीताराम, भात दाल, ये सभी जो है ना आपका लोटा डोरी, ये सभी द्वंद्व समास हो जाएंगे। बहुव्रीहि समास उसके बाद आता है तो बहुव्रीहि समास वैसे समास होते हैं जो अपने सामान्य अर्थ को न देकर विशेष अर्थ बतलाते हैं, वह बहुव्रीहि समास कहलाते हैं। जैसे लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, मतलब लंबा है जिसका पेट, तो गणेश जी को इसमें बोध हो रहा है, ना कि किसी लंबोदर मतलब हाथी का ही, ही किसी का बोध हो रहा है। तो इसमें विशेष अर्थ का व्यक्त हो रहा है, जिस कारण से यह बहुव्रीहि समास हो जाएगा। उसके बाद अव्ययीभाव समास, तो वैसा समास होना चाहिए जिसका पहला पद अव्यय होगा, वह अव्ययीभाव समास कहलाएगा। जैसे हो गया आजन्म, ये कौन सा समास है, तो अव्ययीभाव समास है। यथाशक्ति, शक्ति भर, यथा इच्छा, इच्छा के अनुसार, दिन दिन, प्रतिदिन, ये सभी जो है अव्ययीभाव समास होंगे। तो इस तरह से आप इसका पूरा कर सकते हैं। अगर एग्जाम में समास का क्वेश्चन रहेगा तो आप बना सकते हैं, क्योंकि हम समास पर एक डिटेल वीडियो बना चुके हैं जिसमें आपको बताए हुए हैं कि समास क्या है, इसके कितने प्रकार हैं, उदाहरण देकर समझा चुके हैं। उसके बाद देखिए लघुत्तरीय प्रश्न में भी आप बना सकते हैं। ये सभी आसानी क्वेश्चन से बोधा सिंह क्या है, तो मात्र आपको चालीस से पचास शब्दों में उत्तर देना है कि बोधा सिंह जो है वह हज-, हजार, हजारा सिंह का पुत्र था जो कि सेना में भर्ती हुआ था और उसका सेना में भर्ती हुए एक साल ही हुआ था। उसके बाद देखिए सारांश वाला भी प्रश्न निश्चित रूप से हमेशा पूछा जाता है, वो भी दस नंबर में, तो आपको सारांश भी याद रखना है। जैसे छप पे तो नाभादास का है, आप उसमें जितना पढ़े उसको सारांश रूप में, संक्षिप्त रूप में आपको लिख देना है। तो इस तरह से आपका क्लियर हो गया। और पहला में है कि फीस माफ करने के लिए प्रधानाचार्य को पत्र लिखे, तो पत्र लिखना आसान ही है, इस फॉर्मेट पर लिखते आ रहे होंगे बचपन से, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं इसका आंसर। तो इस वीडियो में आपको 2016 के क्वेश्चन पेपर का डिटेल सॉल्यूशन मिल चुका है। आशा करते हैं आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखें।